Hey guys, welcome back to my channel So, आज आप जानेगी कि कैसे आप और्गानिक तरीके से काजल बना सकते हैं क्योंकि मार्केट में जो कमर्शल काजल अविलिबल है उसमें है भरपूर मात्रा में लेड और कैमिकल जो आपकी आईज में इचिंग और इरिटेशन क्रियेट कर सकते हैं आईए जानते हैं कैसे और्गानिक तरीके से आप होममेट काजल बना सकते हैं जो यह और्गानिक काजल है यह आपकी व्यूटी तो इनहांस करेगा ही और साथ ही आपकी आँखों की रोश्नी भी बढ़ाएगा वैसे तो काजल बनाने की बहुत सारे तरीके हैं लेकिन आज हम घर के कुछ बहुती देसी इंग्रीडियन्स यूज करके बनाएंगे होमेट काजल तो आईए शुरू करते हैं पुरी रसिपी को सो होमेट काजल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए अजवाहिन तो एक चमच के करीब अजवाइन आपको लेनी हैं फिर आपको लेना है दो से तीन बदाम अगर आपको quantity कम रखनी अपने काजल की तो आप आधा चमच अजवाइन और एक बदाम भी ले सकते हैं यहाँ पर मैंने ले ली है रूई तो रूई की जो बाती है थोड़ी सी बड़ी बनेगी इसमें क्योंकि काजल उससे बहुत ही अच्छा बनता है तो इस तरीके से हम रूई को ओपन कर लेंगे उस पर डाल देंगे अजवाइन तो आपको बद्ती के अंदर इस तरीके से फैला कर अजवाइन डाल देना है उसके बाद आपको लेना है खल बत्ता और खल बत्ते में हम डालेंगे दो से तीन जो हमने बदाम ली थी वो और अच्छी तरीके से हम खल बत्ते में क्रश करके बदाम का पाउडर बना लेंगे आपको सभी को पता है कि बदाम हमारे लिए कितना फाइदे बंद है और हमारी आखों के लिए तो ये वर्दान है अगर आपकी आखों की रोशनी कम है या फिर आपको कम दिखाई देता है तो ये बदाम का काजला प्लगाई आपको बहुत फाइदा मिलेगा तो अब हमने ये जो powder बनाया है बदाम का उसको भी हम इस तरीके से बाती पर डाल देंगे और अब हम बती बना लेंगे तो आप जो ये बदाम और अजवाइन है अच्छी तरीके से wrap कर लीजे बती के अंदर ताकि ये गिरे ना तो आपको बती बहुत दिहान से और अच्छी तरीके से बनाना है तो आप देखेंगे कि इस तरीके से मेरी बती जो है वो एकदम ready हो जा आप चाहें तो दिया भी ले सकते हैं लेकिन मुझे कांच का बाउल बहुत जादा comfortable लगता है तो अब मैं इसमें पूरी बती को डिप कर दूँगी अच्छी तरीके से डिप करना है ये पूरी तेल में नहा ले उतना आपको डिप करना है इस बती को तो है ना ये प्रोसेस इकदम असान फिर भी हम इतने महंगे महंगे काजल बजार से करीदते हैं और ये फाइदा पहुचाने के जगे हमें नुकसान पहुचा देते हैं तो ये तरीके से एक बार काजल बना के देखिए आपको फाइदा भी मिलेगा और आपकी ब्यूटी भी इन्हांस होगी और ये होगे हमारा दिया रेजी जो नाच्रल तरीका इतना असान है तो क्यों अपनी आखों को क्यामिकल से खराब करना तो अब ले लीजिए माच इसकी तीली और दिये को जला लीजिए और सबसे अच्छी बात ये है कि ये बेबी इसके लिए भी कंप्लीटली सेफ है क्योंक तो कॉपर की प्लेट भी उसकर सकते हैं और ये जल कर बन जाएगा हमारा बहुत ही अच्छा होमेट काजल क्योंकि मेरी कॉण्टिटी बहुत जादा है तो इससे जलने में आदा गंटा करीब लग जाएगा आप चाहे तो अपने इसाब से कम कॉण्टिटी भी बना सकते है तो ये काजल आपका सिर्फ 10 मिनिट में बनकर रेडी हो जाएगा और आप देख सकते हैं प्लेट पर पूरा काजल आ चुका है अब मैं इससे स्क्राप कर लूँगी इस तरीके से तो इससे स्क्राप करना भी बहुत आसान है ये अपने आपी प्लेट से जैसे ही आप चमश जालेंगी ये निकलने लग जाएगा अब बस अच्छी तरीके से इसे खटा कर लीजी तो बजार से महंगे और कैमिकल वाले काजल लेना बंद कर दीजी और इस देसी तरीके से घर में ही काजल बनाई है ये वाटर प्रूफ भी होता है इसका ट्राइल भी मैं आपको करके दिखाऊंगी अब मैं यहाँ पर ले रहे हूँ एक चोटी सी डबी जिसमें अपना काजल को स्टोर कर सको तो चोटी सी डबी लेने के बाद मैं उसमें डालूंगी आधा चमच करीब के घी क्योंकि घी जो है वो भी आपके आँखों के लिए बहुत जादा फायदेबन है अब जो हमने यह काजल निकाला था वो दोनों चमच काजल मैं इस घी में अड़ कर दूँगी और अड़ करने के बाद आप अच्छी तरीके से इस काजल को मिक्स कर लीजिए और यह हो गई हमारी फाइनल स्टेप और हमारा काजल जो है आपसुलूटली रेडी हो गया है य यह तो हमारी बहुत ही पुरानी ट्रेडिशन है घर पर काजल बनाना हमारी दादी नानी इस तरीके से ही काजल बनाया करती थी तो क्यों न हमारी पुरानी संस्कृती को हम फिर से जगाए और घर में ही काजल बनाया है आज यह जो कमपनी स्क्लेम करती है smudge proof of waterproof होने की इस स जादा waterproof काजल आपने नहीं देखा होगा तो आप देख सकते हैं कितनी जादा पानी के प्रेशर में मैंने इसे रखा है और ये निकल ही नहीं रहा तो है ना ये waterproof आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर आप इस तरीके से काजल बनाएंगे तो मुझे कमेंस में जरूर बताए वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें बाबाई